नमस्कार बच्चो आज की करेप्रत्रिका हिंदी पाठमाला भागछे इसमें शिक्षप्रत कहानी सच्ची सिक्षा हम वक्षी टू कर रहे हैं तो इसमें आपका जो शब्द ज्यान है उसके लिए प्रेशन है उसमें उचीत समान अर्थ में सही का निशान लगाना है जो सही ह उसमें निशान लगाना है कि ये सही है और देखना क्या है कि समान अर्थ है या नहीं है तो अनुमती होती है आग्या यानि कि ये सही है इसी तरह से आपको सारे साल्व करने हैं आप ये साल्व करके वर्टसप ग्रूप में मुझे स्कीन शॉर्ट भेज सकते हो वर्टसप कि हमें बताना है कि यह समान अर्थ में है या नहीं है कोस्ठक में दूसरा हमारा प्रेशने है कि कोस्ठक में दिये गए शब्दों से वक्य पूरे करने हैं यहां देखो यह वाला साबित का हमें बताना है कि नंदिनी हमेशा दूसरे नंबर पर ही रहती है इससे तो मैं ही उससे कैसी साबित होती हूँ अच्छी साबित होती हूँ यानि सिर्ब दो के अर्थ से वक्य पूरा करना है नंदिनी उनकी हर तरह से मदद करने का प्रयास करती है प्रयतन के स्थान पर आप कर दो प्रयास इसी तरह से आपको इन दोनों के भी जवाब बताने है नेक्स हमारा प्रेशन है देखो व्याकरण का जिसमें सही विलोम पर गोला हमें लगाना है तो शाम, सुबह, उचा, नीचा तो जो सही है उन पर हमें राउंड शेप में निशान लगाना है और ये सारे हमें साल्व करके स्कीन शोर भेजना है ये अपकी वरक्षीट है आज के लिए और उसके बाद हमारा प्रेशन देखो दिये गई मुहावरों का अर्थ लिखना है खिले उडाना, किसी का मजाक बनाना है, आँखें खोलना, यानी हमारी आँखें खोल देना, हमें किसी बात का पता चल जाना नाक में दम करना, किसी को परेशन करना, आग बुबूला होना, यानी बहुत जादा गुस्सा होना इन सब के हमें यहाँ पर अर्थ लिख करके बताने है देश्ट हमारे प्रेशन आजाएगा, मिलान कीजिए, यहाँ पर लड़किया, स्टीलिंग है इसी तरह से आख क्या है, हाथ, तसलि, अंग्रेशी, तोस्त, पेड और सड़क क्या है, जुन्ट क्या है, यह सब में बताना है तो जो सही है, उसे में इस तरह से मैचिंग करनी है यहाँ पर देखो, इस प्रेशन में वाक्यों में प्रेयोग करना है सहनुभुति का में वाक्यों में प्रेयोग करना है परिक्षा में फेल हो जाने पर मोहन को रमेश से सहनुभुति हुई इस तरह से में वाक्यों में प्रेयोग करके यहाँ पर बताना है इसी तरह ग्रह का रेशप्त का भी हमें प्रेयोग करना है व्यक्ति का प्रयोग करना है और विद्यार्थी का प्रयोग करना है बहुत ही आसान है आप आराम से कर सकते हो उसके बाद देखो यहां देखूं लेखनकारे करेंगे हम लेखनकारे में पहला है देगए वाक्यों में सही गलत का निशान लगाना है तो हमें इनमे से पड़कर के सही गलत के निशान लगाने है इदर इनमे और दूसरा मारा है अती लगुतर लिखे अनिता कैसी लड़की थी अगली सुबह तक किसका मन बदल चुका था और पिछ यह है प्रेश् organisations इसमें लगुतर लिखने हैं अनीता के बारे में दोवा क्या लिखने है और अनीता ने अपने विवार में बदलाव का क्या राज बताया और साथ ही हमें लिखना है देरगूतर जिसमें आप विद्याले किस उदेश्य से जाते हैं निकी हमें ये बताना है कि विद्याले जाने का हमारा उदेश्य क्या है ह हम क्यों विद्याल ले जाते हैं किस कारण से विद्याले जाते हैं इस तरह की वक्षीट सॉल करने से आप आसानी से सभी प्रेश्णों के जवाब दे पाओगे यहां पर देखो लेखन काया की पात कर रहे हैं वाराइटिंड टास्क जो है इसमें सची सीख्षा का अर्थ बताते हुए अपने मित्र को पत्र लिखक न है इन सभी के जवाब अपको मेरे अन्य विडियो में मिल जाएंगे तो देखो सची सची सिख्षा का आर्थ बताते हुए मित्र को पत्र लिखना है हमें यहां पर उसे संभोधित करना है फिर यहां हमें बताना है कि सची सिख्षा का क्या आर्थ है क्या मीनिंग है हमें वास्ता में सिख्षा क्यों प्राप्त करनी चाहिए उससे हमारे जीवन में क्या अच्छी कारे हुने वाले हैं क्या उदेश्य होता है सच्ची सिक्षा का ये सब में इस पत्र में बताना है पत्र लिखना है मित्र को उसके बाद हमारा लेखांश पोध जो है ये प्रेशन आता है इसमें आपको यह पढ़ना है ये सारा पढ़ करके सही भूजन मिल जाए तो रोग पास नहीं फटक सकते सही भूजन वह है जो ठीक समय पर ठीक मात्रा में किया जाए अब इस पेरेग्राफ को में बहुत थ्यान से पढ़ना है और उमें बताना क्या है बताना ये है कि उचित भूजन रूप में सही निशान लगाना है कि क्या ये इसका सही भूजन है या नहीं है अगर सही है तो में राइट का निशान लगाना है हड़ी का हड़ियां है तो नेस्ट हमारा विलूम शब्द से मिलान कीजिए, अब हमें ये बताना है कि सही विलूम शब्द कौन सा जैसे लाबदाय का हानी कारक है, इसी तरह से इन तीनों के आप खुद बताएं, और मुझे कमेंन सेक्शन में भी आप बता सकते हो, स्कीन शोट लेकर के भी आप मुझे सेंड कर सकते हो, वाटस अप ग्रूप में, उसके बाद देखो प्रेशने हैं, प्रेशनों के उत्तर लिखने हैं, कि सही भोजन किसे कहा गया, अभी हमने पेरेग्राफ पढ़ा, उसमें आया था, सही भोजन किसे कहा गया, और शीतल पे इसे क्या हानी होती है, नहीं कुसान होते हैं, और वो सब में यहां पर बताना है, यह सारे प्रेशनी इस पेरेग्राफ में आये हैं, जो अपने अभी देखा, यहां देखो, सही भोजन वह है, जो ठीक समय पर ठीक मात्रा में कर लिया जाए, और जिसमें भुज्य पदार्थों में संतुलन हो, और जो स पाच्चे हो, अच्छे से पचने वाला भी हो, हमें अच्छे से भोजन पच जाए, ऐसा भोजन जो है, अच्छा कहा गया है, यह लेखाईश बोद हो गया हमारा, पैसे हो गया, और आज की वक्षीट बस इतने अभी तक, और भी वक्षीट आपको चैनल पर मिल जाएंगी और सभी पार्ट जो हैं, वो भी मिल जाएंगे, इसके लवा भी जो आपको पार्ट पढ़ना है, तो कमेंट सेक्षिन में मुझे बता सकते हो आप